लो जनाबे वाला, history of algebra आपके सामने हाजिर है। हिस्ट्री क्या होती है, यानी कि algebra कब स्टार्ट हुआ, कहाँ से स्टार्ट हुआ, किसने पहले algebra को डिफ़ाइन किया और पुराने ज़माने, कितने पुराने ज़माने में जाके हम algebra को स्टडी कर सकते थे, या हम देख सकते हैं कि सबसे पहले algebra के नाम का मौजिद कौन है, किसने algebra बोला और किस तरीके से गोरे जो हैं इस एल को हटाने के लिए तुले हुए हैं, क्योंकि it sounds like it's an Arabic और पर्शियन काइंड ऑफ थिंग। लेकिन हम मैं अब अब मैं इस लेक्चर के अंदर आपको डिटेल में बताऊंगा कि ये अलजेब्रिक इक्वेशंस और इसकी हिस्ट्री क्या है। हिस्ट्री पढ़ना क्यों ज़रूरी है, ताकि हमें पता हो कि हम क्या कर चुके हैं, यानी कि इंडियन ओरिजिन्स के लोग, यानी कि बर्रे-सग़ीर पाक हिंद की अगर बात की जाए तो इन्होंने कौन कौन सी नई जो चीज़ें हैं वो ईजाद की हैं या डिस्कवर की हैं या इंट्रोड्यूस करवाई हैं, जिसमें ज़ीरो एक चीज़ है। इसके बाद पर्शियन ओरिजिन के जो मुस्लिम साइंटिस्ट थे उन्होंने किस तरीके से, अल-ख्वारज़मी कौन थे और किस तरीके से algebra को उन्होंने नाम दिया, ये सारी चीज़ें आपको इस लेक्चर में मिलने वाली हैं। Let's start. यहाँ पे सबसे पहले अगर टाइम पीरियड की बात की जाए तो मैं यहाँ से आपको मेरा पॉइंटर नज़र आ रहा होगा, मेरे पॉइंटर के साथ साथ चलिएगा, स्क्रीनशॉट बाद में ले लीजिएगा। अराउंड 1900 बीसी यानी कि बिफोर क्राइस्ट, बेबीलोनियंस ने early use of algebraic method को वेरियस मैथमेटिकल कंप्यूटेशंस के थ्रू यूज़ किया गया हो सकता है, because we find out कि उनके पास स्टोन के टैबलेट्स थे जो मैथमेटिकल कंप्यूटेशन को शो करते थे, यानी कि उनके पास से हमें कुछ ऐसे आर्कियोलॉजिकल ऑब्जेक्ट्स मिले हैं जिसके ऊपर नज़र आता है कि उन्होंने कोई अलजेब्रिक इक्वेशंस जो हैं वो की गई हैं उनके काम में। फिर 1650 बीसीज में पता चला कि इजिप्शियंस जो हैं एम्स के नाम से, अहमस या अहम्स या जो भी आप बोल दें, different pronunciation and according to the accent, तो डॉक्यूमेंट किया showcasing early algebraic thinking. Thinking की बात हुई है, कोई सॉलिड प्रूफ नहीं है। देन एशियंट ग्रीक एरा के अंदर, यानी कि ग्रीक्स ने क्या किया, जो यूनानी है, यूनानी एरा के अंदर जियोमेट्रिक algebra के बारे में बात की गई, यानी कि तब वो डिफरेंट किस्म की जियोमेट्री को स्टडी करते थे। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास हाइट और विड्थ पड़ी है किसी चीज़ की तो मैं उसका वॉल्यूम कैसे डिफाइन कर सकता हूँ। तो एक तरीका यह भी है कि आप जियोमेट्री के अंदर algebra को जब यूज़ करते हैं, you can define the unknown part of one object. मिसाल के तौर पे मैं आपसे पूछता हूँ कि लेंथ, हाइट और विड्थ क्या है, तो वॉल्यूम तो निकल आएगा ना, because you multiply the length multiplied by height multiplied by width, तो आपके पास वॉल्यूम आ जाता है किसी भी चीज़ का। तो ये वॉल्यूम की इक्वेशन किसने दी, किस तरीके से आपको अगर अमूद और अमूद और बेस, यानी कि आपको जो आपका बेस है और परपेंडिकुलर है इसकी लेंथ पता हो तो आप किस तरीके से अपना हाइपोटेन्यूज को कैलकुलेट कर सकते हैं according to the Pythagoras theorem. तो ये सारी चीज़ें इस तरीके से ग्रीक्स और उनके बाद जो आने वाले लोग हैं उन्होंने की। नाइनटीन नाइन्थ सेंचुरी एडी के अंदर अल ख्वारज़मी एक पर्शियन साइंटिस्ट हैं, आपको नाम बहुत अच्छे तरीके से पता होगा। He was the person who coined the term algebra from Arabic al-jabr. ये अरबी का लफ्ज़ है जिसका नाम है अल जबर, and wrote a Treatise providing systematic solution for linear and quadratic equations. अब अरेबिक वर्ड अलजबर से निकला है algebra, तो इसको थ्रू आप डिफरेंट किस्म की जो टर्म्स हैं, फॉर एग्जांपल ये अलजबर जो है ये अल-ख्वारज़मी ने algebra को, अ, यहाँ से निकाला था, अलजबर से इन्होंने ये पहली टर्म जो है कॉइन की थी। द अब, अब यहाँ पे हमारे पास compendious book on calculation by completion and balancing, इसके अंदर ये टर्म जो है आई है। अल-ख्वारज़मी की ये बुक है। आप अगर पुरानी बुक्स को पढ़ते हैं तो लिटरेचर के अंदर ये बुक के अंदर algebra का लफ्ज़ फर्स्ट टाइम यूज़ किया गया था। That is why the origin of this word is from अलजबर, यानी कि अरेबिक ओरिजिन है। सो, लोगों ने बड़ी कोशिश की है इसको अरेबिक से हटाने की, but they couldn't do it, right. अब आगे चलते हैं third to seventh century AD. आपके पास डिफरेंट किस्म की और भी सिविलाइजेशन थी, उन्होंने भी इसको फाइंड आउट किया और अरिथमेटिका का कॉन्सेप्ट मिला, introducing, uh, introduction of syncopated algebra, syncopated algebra भी कह सकते हैं, थ्रू अरिथमेटिका एंड ब्रह्मा स्फुटा सिद्धांता। स्फुटा, स्फुटा, मैं इसको प्रोनाउंस नहीं कर सकता, I was trying before the lecture कि किस तरीके से इन्हें प्रोनाउंस की जाए, लेकिन आपको एक चीज़ समझ आती है कि ये इंडियन ओरिजिन, ओरिजिन है इसका, अरिथमेटिका एंड ब्रह्मा स्फुता सिद्धांता, ठीक है। ब्रह्मा स्फुता, स्फुता, स्फुता सिद्धांता, इसके अंदर अगर आप गौर करें तो ये हिंदी का या संस्कृत का वर्ड साउंड करता है, तो इसके अंदर उन्होंने सबसे पहले अल्जेब्रिक अरिथमेटिका को इंट्रोड्यूस करवाया था। फिर हमारे पास thirteen to seventeenth century AD के अंदर इब्न अल बन्ना एंड अल कलासदी, अल कलासदी और फ्रैंकोइस विएते एंड रेने डेस्कार्टस, इन्होंने ट्रांजिशन की थी सिंबॉलिक algebra की, development of modern algebra notions, notations and integration of algebra with geometry. तो जब thirteen to seventeen century AD यानी कि कुछ सा, सौ साल पहले ही इन्होंने डेवलपमेंट की है मॉडर्न algebra की, ठीक है, जिसमें सिंबॉलिक algebra आया। आपने देखा होगा कि algebra में सिंबल्स कम थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने सिंबॉलिक algebra यानी कि सिंबल्स का इंट्रोडक्शन करवाना स्टार्ट कर दिया इनसाइड द, uh, um, algebraic notations. फिर मॉडर्न एरा के अंदर क्या है, वेरियस मैथमेटिशियंस ने बहुत ज़्यादा एवोल्यूशन एंड डिवर्सिफिकेशन की है वेरियस ब्रांचेज ऑफ algebra, जिसमें लीनियर algebra है, एब्स्ट्रैक्ट algebra है, बूलियन algebra है, जो भी आपको बताया मैंने, और various modern algebraic branch. There are many branches out there और उनकी हिस्ट्री जो है वो बड़ी स्ट्रॉन्ग है। तो अगर आप अल्जेब्रिक इक्वेशंस के बारे में सीखना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि अल्जेब्रिक इक्वेशंस किस तरीके से काम करती हैं, then I would highly recommend at this point please go and check कब, कैसे, कहाँ, कौन सी ब्रांच किस तरीके से, अ, बनाई गई या किसने कॉइन की टर्म, किस तरीके से ये टर्म्स हमारे सामने आई, इंडियन ओरिजिन्स का क्या रोल है, पर्शियन ओरिजिन का क्या रोल है, अरबिक ओरिजिन्स का क्या रोल है, और अब मॉडर्न एब्स्ट्रैक्ट और बुलियन algebra क्यों कॉइन की गई टर्म और कंप्यूटर साइंस के अंदर इसका क्या रोल है। ये आपके इंटरेस्ट के लिए मैंने सिर्फ आपको एक छोटी सी चिंगारी देनी थी कि ये algebra का लफ्ज़ कहाँ से निकला है। बाय द वे एक छोटी सी असाइनमेंट आपकी, अलजबर का मतलब क्या है ये आपने देखना है, अलजबर, ठीक है।